नमस्क्राइब दोस्तों मैं आकाश अपर्ष वागदे दिखसेटी सेंटे यूटेब चैनल पर देखो ऑफिशियली जो है आर पी कोलकाता से आप जो है ट्वीट उनका है उनका देख सकते हो जहां पर इस वीडियो में हम लोग वह बात कर लेंगे एक्चुली बहुत सारे होगा कहां पर सेंटर होंगे या सीटी कौन सा होगा तो सभी जो है वह हम लोग बात कर लेते हैं और एक ही साथ होगा कोछ ब्रेक में होगा तो यहां पर एक्जाम बोट पर्ट्स विल बी हेल्ड ऑन आफ्टर एन अदर विड़ाट इनी ब्रेक समझ में आगे एक्दम कोई भी ब्रेक नहीं होगा डाइ घंटे का एक्जाम है लगातार आपका होगा पहले डेर गंटा पार्ट ए हो जाएगा उसके बाद वान आवर जो है आपका मिल जाएगा आपको पार्ट टू के लिए ठीक है तो दोनों मिलका है ठाइग घंटा जो है आपको मिलेगा पार्ट and paid without any break part exam result will be decide the merit merit किस में बनेगी समझ लो अच्छे से part A एक गदम कोई दिमाग में ये मतलग हो part B technical part will be qualifying only सिर्फ आपको 35% लाना है marks ठीक है qualifying हो जाएगी तो इसको भी pressure देके मतलब उसको भी concentrate करो लेकिन most concentrate करो जो है पार्ट A में उस वही merit बनेगी ठीक है उसके बाद आता है देखो cbt2 exam जो होगा वह 12-14 तक होगा ये clear हो चुका है सैमिल दिन से at all exam center in India like cvd1 मतलब cvd1 में जहां पर वा था वहीं पर मनें आपका जहां पर center था वहीं पर आपको कहीं पर भले जो और भी भड़े हो कहीं पर आपको जाना नहीं पड़ेगा मतलब जो railway चाहती है बिसिकली वह आपको जितना नजदीक हो उतना नजदीक आपको exam जो है देना चाहेगी exam centers करेगी अगर नहीं होता है तो फिट जाके आपको दूर में होगा इस बार क्या chances से तो maximum chances क्योंकि number of candidates कम हो गए तो maximum chances है आपके exam center आपके घर में ही मिलेगा और धाई घंटे का exam है ठीक है इसके बाद देखो पैन इंडिया cvt1 होतो होई है तो आपको यह जवाब मिल गया सभी doubts clear होंगे आप अपना जो है पढ़ाई करते रहो और सभी updates के लिए बने रहे हैं हमारे चैनल में thank you for watching फिर मिल देख नए वीडियो का सब्सक्राइब तिल देख